नमस्कार स्वागत है गवारपुनों आप सभी छात्रों का बिपेसी मेकर के एक और एपिसोड में जैसा कि आप सभी जानते हैं बिःहार की परतुगी परिक्षाओं को लेकर बिपेसी मेकर यूटुब चैनल पर डेली करेंट अफेर्स की क्लास चलती है जिसमें बिहार राश्टर अंतराश्टर तीनों घटनाओं का संपूर्ण संग्र होता है तो आज हमारा है ये पांस्सो नवासवा क्लास और आज की इस वीडियो में 2 जून 2023 से शंबंदित बिहार करेंट अफेर्स और साथ हैं राश्टर अंतराश्टर घटनाओसित करेंट अफेर्स के जितने भी प्रशने बनेंगे शंबंदित सारी जानकारी आपको विश्तार पुर्वक दिया जाएगा जो भी चातर पहली बार इसे स्रिंखला से जुड़े हैं या फिर पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किये हैं तो दियान रखेंगे हमारे जितने भी इस्टेडी मेटरियल और नोट्स वगरह है आप चाते हैं इसे डाउनलोड करना तो विपेसी मेकर एप को प्लेश्टोर से डाउनलोड करें आप वहां से इसे प्राप्त कर पाएंगे शाथ सा टेलिग्राम पर हमारा एक पेड़ ग्रूप है आप चाहें तो उसे भी जोइन करके तमाम इस्टेडी नोट्स से प्राप्त कर सकते हैं ये सारी जानकारी हम आपको आगे देंगे फिलाल अब यहां पर हम आचुके हैं पिछले वीडियो के प्रश्ण पे ये प्रश्ण पूछा गया था प्रश्ण था कि हाली में बिहार सरकार ने कितने घं मीटर से उपर भूजल के इस्तमाल पर अनापत्ती प्रमान पत्र अर जोसी लेना अनिवारी होगा तो इस रिसा में ध्यान रखे आपसन नंबर बी इससे प्रश्ण का राइट अंसर होगा प्रते एक दिन आप आधा गंटा समय निकाल कर इससे स्रिंखला के वीडियो को जरूर फॉलो कीजिएगा पहले आज वाला ये वीडियो देख लिजे अगर आपको लगे कि ये स्रिंखला के वीडियो से आपकी हैल्फ हो सकती है फिर हैल्फ हो रही है तो नो डाउट आपको प्रिवेस वीडियो को भी फॉलो करना है ताकि आप एक्जाम में बेहदर इश्पोर कर पाएं चली अब यहाँ पर हमाच के हैं आज की इस वीडियो के पहले प्रिशन के पहला प्रिशने की हाली की घोषना के अनशार बिहार में कितने जगवों पर खेल विग्ञान के अंदर खोले जाएंगे ये घोषना अभी हाली में भी है और घोषना के अभार पर प्लमला के 5 जाएगा जिससे उनकी परतिबा में निकार आएगा और विर राच्टे अस्तर पर मेडल जीत कर बिहार को गौर्वानवित करेंगे अब यहाँ पर शवाल यह उठता कि यह पंच जगह कौन कौन से जहाँ पर खेल विग्यान के अंदर खोले जाएगे तो इसको लेकर पारदर सिता नहीं वी है कि वो जगह कौन सा होगा जहाँ पर इसकी स्थापना होगी जब यह किलियर हो जाएगा तो मैं आपको इसकी जानकारी अवस्त होगा फिलाल यहाँ पर खेल और खिलाडियों के बात हो रही है तो ऐसे में बिहार के संदर्व में कुछ एक्ट्रा प्वाइंट ध्यान रखे जो हाली के दिनों में हमने आपको बतलाया है और इसका उद्गाटन बिहार के उप मुक्र मंतरी शाह स्वास्त मंतरी तजिस्वी यादो द्वारा किया गया था इस सारी जानकारी आप ध्यान रखेंगे हलाके भी हाले की दिनों में खेल और खेलाडियों को लेकर एक प्रस्ण बना है जो कि most most important है वो जानकारी यहां पर आप देख रहें कि खेल और खेलाडियों के विकास के लिए प्रतिबद बिहार सरकार दोरा बिहार राज खेल परादिकरन को 25. मार्च 2023 को एक स्वायत सतनस्था के रुप में कानूनी मानता दिया ओगा मानिता मिला है अब यह मानिता मिलने से बिहार राज खेल प्रादिकरन बिहार से जुड़े वे खेल और खिराडियों को लेकर किसी भी प्रकार की घोशना या फिर फैसला लेने के लिए श्वतंत्र है यहां से ध्यान रखें अब यहां पर नमारा इसमें अगला पॉइंट है कि वरतमान में बिहार राज खेल प्रादिकरन के महान देशक है रविंदरन शंटरन एक जानकारी यहां पर आपको कमेंड करके मुझे बदाना है कि वरतमान में बिहार के खेल मंतरी कौन है कई बार हमने आपको जानकार दिया है कमेंड बोक्स में जाए और वहां पर लिख मिस गर्जस 2023 का खिताब जीता है जिने आप यहाँ पर इस तस्विर में देख रहे हैं तो इस प्रश्णी का हमारा राइट आंसर होगा अपसन नंबर बी यानि की दर्वंगा अब यहाँ पर आपको जाने का रहे हैं कि हाले में दर्वंगा की आमरपाली सोनु जहा ने जुनियर मिस इंडिया प्रत्युक्ता में मिस गर्जस 2023 का खिताब जीता है दरसल यहाँ पर आपको यह भी ध्यान रखना का वह महाज 14 साल की क्लास 9 की चात्रा है आप यहाँ पर तस्यूर मिदे सकते हैं एक मात्र 9 क्लास की चात्रा है बहाँ 14 साल इनकी उम्र है अब यहाँ पर हमारा इसमी अगला पॉइंट है वरतमान में वे अपने परिवार के साथ पूने में रहते हैं मूल रुप से यह बिहार के दरवंगा जीले की रहने वाली है चुकि यहाँ पर दरवंगा की बात हुए तो दरवंगा के बारे में एक जानकारी हमने आपको वरसुद 2021 में दिया था एक report आये थे जिस report में ये जिक्र किया गया था कि बिहार में राज़दहनी पतना के बाद जो राज का दूसरा सबसे बड़ा education hub है वो दर्भंगा है और दर्भंगा के बारे में हाली में कई सारे प्रश्ण और भी बने हैं जो कि इसी इस रिंखिला में हमने आपको समय समय पर बतलाया है फिलालब यहाँ पर हम अगले point के बात करें चुकि यहाँ पर हमने संदर परतयुकता के बात किया तो इसी के तर्थ जो प्रिच्छा उप्योगी कुछ महत्पूर्ण जानकारी निकल कर शामने आती है हाली के दियों में तो ऐसे में सबसे पहला और जो most important है Miss Universe प्रतयुकता 2022 वाला यह एकतर भी Miss Universe प्रतयुकता था 2022 की तो सरगम कौसल जो कि जम्मो कस्मिर भारत की है एकीस वर्ष बाद मिसेज वर्ल्ड का किताब भारत की जोली में आया और सरगम कौसल ने भारत को दिलाया था और इसके एक और है Miss India 2023 तो नंदने गुपता इसके वज़ेता है जो कि कोटा राजस्थान की राने वाली है तो यह यहां से यह संदर प्रतयुकता के बारे में आपको यह सारे बाते दियान रखना है हलाकि Miss World 2022 की बात करें तो भारत के संदर में यह बहुत important है हो सकता है यहां से आपके एकजाम में प्रशन बने complete जानकारी हमने आपके समक्च रखा है जैसे कि Miss World 2022 का जो आजन था यह 2022 में अमेरिका के लास वेगस में आजित किया गया था और इसमें जमो कस्मीर भारत की सरगम कॉसल ने Miss World 2022 का खिताब अपने नाम किया यह point यहां पर इसलिए important है क्योंकि आपको यह ध्यान रखना है कि 20 साल बाद किसी भारते महला ने यह खिताब अपने नाम किया है इससे पहले 2001 में लास वेगस में ही जो Miss World परतुग्दा आजित वे थी यहां पर खिताब अधिती गुवित्री करने भारत को दिलाया था तो यह जानकारी आप दिहान रखेंगे अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको उदादू कि जितनी भी छातर घर बैठे रखर बिपिस्सी या फिर बिहार के परतुगी पर एक्षाओं की तैयारी में लगे हैं तो अपने तैयारी को बहतर करने की दिसा में या फिर तैयारी को सून यूजित तरीके से करने की दिसा में आप हमारे इस पेड ग्रूप को जरूर जोन कीजे और ये टेलिग्राम पर संचालित है इस paid group में विशे अधारित notes के दाथ आपको ये तमाम notes आपको उपलब्द करा जाएंगे जिसमें history, geography, quality, economic, science, बिहार जिके आदे के notes होंगे और इसी में आपका BPC exam के लिए 40 full length test paper आपको दिया जाएगा इसका तमाम PDF file पर तेक शुबा 5 बजे आपको आपके course में या फिर आपके paid group में उपलब्द करा जाता है शाद साथ इसके अत्रिक्त monthly और yearly notes जो वनता है current affairs का वो भी आपको यहाँ पर उपलब्द करा जा रहा है वर्स 2021 से अब अगर आप जोईन करेंगे तो 2021 से अब तक का सारा notes इसमें मिल जाएगा और अगले एक वर्स तक आपको मिलता रहेगा हलाकि यह सभी जो चीज़े आप यहाँ पर देख रहे हैं आपको BPC maker app पर जो BPC वाला course है उसमें भी आपको मिल जाएगा तो अपनी सुविधा के अनुसर आप चाहे है तो paid group को join कीजे या फिर BPC maker app को download करके वहां से यह तमाम material को प्राप्त कर सकते हैं फिलाल अब यहाँ पर हम चलते हैं आज की इस वीडियो के अगले प्रशन पे हमारा अगला तीसरा प्रशन है कि पर्यावरन और लोगों के स्वास्त को दिहान रखते हुए रज के कितने पारकों में जोगिंग ट्रेक और अपन जीम की सुविधा दी जाने की घोशना हाले में भी है चुनकि यहाँ पर बात होरी है बिहार के बारे में ये भी आपको दिहान रखना है कि पर्यावरन और लोगों के स्वास्त को दिहान रखते हुए बिहार सरकार ने रज के कितने पारकों में जोगिंग ट्रेक और अपन जीम की सुविधा दी जाने की घोशना की है तो इस प्रश्णी का जो मारा राइट आंसर होगा घोशना के अभार पर इसका राइट आंसर है 250 से अधिक पारकों में ये का सकने स्विधा देने की घोशना अभी हाल ही में किया गया बिहार सरकार के दोरा दरसल यहां पर कुछ चीजें आपको दिहान रखना है हलाकि कुछ कंडिशन भी है इसमें जैसे कि पहला पॉइंट है कि परियावरन और लोगों के स्वास्त को दिहान रखते हुए बिहार सरकार ने राज के पारकों में जोगिंग ट्रेक और ऑपन जीम की सुविधा देने का फैसला किया है और इसके तद आप दिहान रखनेंगे इसके तद परियावरन वन अवंग जलवाई परिवरतन विभाग की ओर से राज्य के सभी जीलों याने की 38 जीलों में करिब 250 से अधीक पारकों में जीम लगा जाएंगे जिसे पारक का सकते हैं छेतर फल आधा एकर या उससे अधीक होगा वही पर ये सुविधा उपलब्द कराई जाएगे हलाकि यहां पर हम बात लें राज़ाने पटना के दृष्टिकों से तो ये 250 से अधीक पारकों में से 40 पारक जो सामिल है ये पटना के पार एह पर ये खोला जाएगा या फिर अस्थापित किया जाएगा हलाकि इसके अधरित आपको ये भी ध्यान लखना है कि महला और पूरुस दोनों के लिए अलग-अलग जीम को पलब्द कराए जाएगे तो इतनी सारी जानकारी है जो कि आपको इस प्रश्ण से शम्मंदित यहां बरत ध्यान लखना है फिलाल अब यहां पर हम चलते हैं अगले चौथे प्रश्ण भी जो की अती महत्पूर्ण है यहां पर आपको संबंदित सारी जानकारी देदों जैसे हमारा पहला पॉइंट है कि हाली में आईजित आईपियल के सोलवे संस्रण में राजस्तान रॉयल्स के आपनर बल्लेबाद जैसे स्वी जैसवाल को इस सीजन का इमर्जिंग प्लेयर आप्टाव सीजन का खिताब दिया गया यह चीज़े यहां से आप ध्यान रखेंगे वो सभी हमने यहां पर पॉइंट वाइज आपके समच रखा है जैसे कि सबसे ज़्यादा रण के लिए जो खिलाड़ियों को औरेंज कब दिया जाता यह किसको मिला तो सुमन गिल को मिला जो की 890 रण याने के सरवाधिक रण इन्होंने इस IPL के सोरवे संस्मिन बनाय था जिसलिए इन्हें अभी हाल ही में औरेंज कब से सम्मानत किया गया इसके अत्रिक्त एक होता है परपल कैप तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है सबसे ज़्यादा विकेट के लिए परपल कैप दिया जाता है जो कि महम्मद समी को दिया गया कुल मिला के सबसे अधी के दोने 26 विकेट अपने नम किया एक चीह यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे सुमन गिल और महम्मद समी दोनों गुजरा टाइटन्स आईपल टीम के खिलाडी है इसके अतरिक्त हमारा अगला पॉइंट है Most Valuable Player के बारे में तो सुमन गिल को यह खिताब दिया गया या फिर इस अवोर्ड से सम्मानित किया गया जबकि अगले पॉइंट के बात करें तो Catch of the Season का अवोर्ड मिला रासीद खान को Next नमारे यहां पर है Fair Play अवोर्ड के बारे में तो दिल्ली केप्टेल को Fair Play अवोर्ड से सम्मानित किया गया अगला है विजिता के बारे में पर आप दियान रखेंगे हाला कि IPL की बात हो रहे तो IPL के बारे में कुछ ज़रूरी Fact है जहां से आपके Exam में प्रश्ण बनते हैं वो सभी हमने आपके समक्ष रखा है तो इसका पूरा नाम होता है Indian Premier League और Indian Premier League की बात करें तो भारत में एक T20 Cricket League है और इसकी स्थापना भी थी वर्सत 2007 में लेकिन इसका पहला टूर्णमेंट वर्सत 2008 में खेला गया था और वर्सत 2008 में जो टूर्णमेंट खेला गया इसका विजटा बना था राजस्तान Roys तो यहां पर आपको ये धियान रकना है कि पहली विजिता जो IPL का है वो है राजस्थान रोयल्स जबकि 2023 IPL के बात करें तो ये इसका सोलवा संत्रन था 2023 का प्रेमियर चन्नी शुपर किंग्स ने जीता जोंकि पंच्वी बार चन्नी शुपर किंग्स ने इस खिताब को अपने नाम किया है 2021 में भी चन्नी शुपर किंग्स ने इस खिताब को अपने नाम किया था जो चौती बार था इन्होंने इस खिताब को अपने नाम किया है इसके साथ ही यहाँ पर एक पॉइंट आप ये ध्यान राखेंगे चन्ने सुपर किंग से पांच IPL खिताब हांसिल करने वाले दूसरी टीम है यह चीज आपको यहाँ से समझना पड़ेगा क्योंकि इससे पहले मुंबाई इंडियन्स ने पांच बार और उप विजदा की बात करें तो मुंबाई इंडियन्स इसका विजदा रहा यानि कि पहले संस्क्रन का विजदा मुंबाई इंडियन्स दिल्ली केपिटल्स को हरा कर इन्होंने इस खिताब को अपने नाम किया है और यहां से जो भी प्रशने आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं वो सभी जानकारी हमने आपके समक्ष रखा है तो इस आभार पर इसका जो राइट आंसर है option number C यहां पर इसका राइट आंसर होगा फले ओप मुकाबले को अगर आपने देखा होगा तो आपको इस प्रकार से डौट बॉल जो होती थी तो यह वो साइन था जो कि BCC ने घोशना किया था कि प्रतिक डौट बॉल पर 500 पेड़ लगा जाएगा तो इससे समझत यह सारी जानकारी यहां फर ध्यान रखें फिलाल यहां पर कुछ और भी जानकारी है जो कि आपको बता दो अब हाले में यह आएफिल का 16 संसर जो था या फिर जो सीजन था यह इसका समापन हो गया है और वादे के अनुशार BCCI तकरिबन डेर लाख पेड़ लगाएगा यह जानकारी यहां पर आप ध्यान रखेंगे चुकि बात हो रही BCCI के तो BCCI के बारे में एक अहम जानकारी हाले की दुनों में हमने आपको बतला है था I hope कि आपको याद होगा BCCI अथा तब भारते किर्केट कंट्रोल बोर्ट ने भारते किर्केटनों को लेकर सलाना अनबंद जारी क्या है इसे कुछ केटेगरी में डिवाइड कियागा है जो आप यहाँ पर देख रहे है ग्रेड A, ग्रेड A, ग्रेड B और ग्रेड C इसके तब ग्रेड A पलस में चार खिलाडी सामिल हैं जिसमें ही रोहित सर्मा, विराट कोहली, जस्परित भुम्रा और रविंदर जडेजा इन चारों खिलाडियों को सलाना अनबंद के अधार पर 7 क्लोर किरासी परदान की जानी है या फिर जाती है ग्रेड A में 5 क्लोर किरासी, इनमें हार्दिक पांडिया, आर अस्विन मुहम्मद समी, रिशप पंत और अक्षर पटल सामिल है और इसके अतरिक्त ग्रेड B के बात करें तो इसमें चेटस्वर पोजारा, केल, राहुल, मुहम्मद सिराज, सुरिक मार यादव, सुंबन गिल और स्ट्रेयस अईयर सामिल है जबकि Great Sea की बात करें जिसमें सराना अन्वंद के अदार पर एक क्लोर की रासी दी जाती है तो इसमें उबेश यादव, सिखर धवन, शारदुल ठाकुर, इसान किसन, दीपक होडा, युजवेंदर चहल, कुलदीप यादव, वासिंटन सुंदर, शंजु सैमसन, अरसदी है, वो बिहार का नादा जीला है, ये जानकारी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे, और इसान किसन को इसमें, बिसी सैय का जो सलना अनवंद हुआ, इसमें Grade C में रखा गया है, फिलाल आप यहाँ पर चलते हैं, अगले प्रश्न पे, अगला च्छाठा प्रश्न है कि भारत किसराजी में बने, देश के सबसे बड़े उच्छ नैले का उदगाटन हाली में, भारत के राश्न पती द्रबदी मुर्मों की द्वारा किया गया है, तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा, अप्सन नमबर C, जारखंड में भारत का सबसे बड़ा उच्छ नैले क निर्मान किया गया है, अप्सन नमबर C, यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, आपको जानकर देदों की जारखंड की राइधानी राची में बने, हाई कोट का नया सांदार ववनवग परिसर देश का सबसे बड़ा हाई कोट केंपस है, वरतमान समय के अभार यह सबसे बड़ा हाई कोट केंपस है, जो के भी हाली में जारखंड की राधानी राची म बना है, अब यहाँ पर आपको इसको लेकर ध्यान रखना है कि इसका छेतरफल सुप्रीम कोट के केंपस से भी कई गुना जाबा है, यह भी जानकार यहाँ पर ध्यान रखेंगे, दरसल इसके छेतरफल की बात रहें तो इस हाई कोट का जो छेतरफल है, 165 एकर में फैला हुआ है, और इसके निर्मान की बात रहें तो इसके निर्मान पर कुल लागत आये थी 550 क्लोर रुपे की, यह निकि 550 क्लोर रुपे की लागत से इसका निर्मान किया गया है, हमारा पतना हाई कोड के नए चीफ जस्टिस निउक्त किये हैं। वे दोज़र पचीश तक इस पदर पर रहेंगे। दसल यहां पर आपको यह ध्यान रखना है कि पतना हाई कोड के ताथकालन चीफ जस्टिस संजेक करोल के सुप्रीम कोड में जज़ बनने के बाद पतना हाई हो गया था जिसके बाद अभी हाली में केरल हाई कोड के जज क्रिशन विनोद चंदरन पतना हाई कोड के नए जज़ बने हैं। यह ध्यान रखेंगे। पतना हाई कोड की अस्थापना के बारे में एक प्रशन कोबन रूप से कई बार एक्जाम में पूछे गए हैं। इस यहाँ पर हमने इंगित किया है क्रिशन विनोद चंदरन जिने की आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख रहे हैं वे पतना हाई कोड के 44 मुख्य नाधीस हैं। यह जानकारी आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। और वे 2025 तक इस पद पर शेवा देंगे और उन्होंने संज क्या है कि पतना हाई कोड ने अब तक भारत को दो मुख्य नाधीस दिये हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मुख्य नाधीस क्याने की चीफ जस्टिस की आप लोग कनफ्यूज नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस के बात करें तो भिमनेस्वर परशाद सिन्हा के रूप में सातों प्रशन की नमलेकित में से कहा हाली में खीर भवानी मेला आजित किया गया। अब इहाली में ये खबरों का विसाय है और इस प्रशन के हम राइट आंसर के बात करें तो खीर भवानी मेला का जो आजन है अब इहाली में जम्मो कस्मीर में किया गया। तो आफ्सन नम लगे जो खीर या फिर शीर भवानी मेला है ये जम्मु कस्मीर से ही समंदित है अब यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है इसमें कस्मीरी पंडित परिवारों और देश के विन्ने हिश्यों की हजारों पंडितों ने इसमें भाग लिया है यहाँ पर ध्यान रखेंगे मूल इसमें पंडित वर्ग के लोग भाग लेते हैं और यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट है कि कस्मीर के पंच मंदिरों में चीर भवानी मेले का इजन किया जाता है और इसमें एक अतरिक तरफेक्ट हमने सामिल किया है कि जमु कस्मीर में मनाया जाने जो कि बेसाखी बारे मात करें तो जम्मु कस्मिर मना जाने वाला एक सबसे प्रमुक महसव के सूची में ये सामिल है और इसके अतरिक ते टूलिप फेस्टिवल या पिर टूलिप महसव जो जानकारी हमने कुछ समें पहले आपको दिया था आई होप आपको याद होगा इसके अतरिक ते सिकारा महसव साथ साथ गुरेज महसव जो कि ये सबी जम्मु कस्मिर में मना जाने वाला एक प्रमुक महसव या फिर शमारो है तो इतनी साथ जानकारी आपको यहां से धिहान रखना है फिलाल अब यहां पर हम चलते हैं अगले आटफे प्रशन पे ये प्रशन की हाली में अटल भोजल योजना का कारिकल बढ़ा कर दिया गया है प्रशन पूछा गया कि बताएं कि इसकी सुरवात कब की गई थे यानि कि अटल भोजल योजना की सुरवात कब वे थे इस प्रशन का हमारा राइट आंसर है एक अप्रेल 2020 को अटल भोजल योजना की सुरवात हुई थे इनसे 7 तत्यों में पहला पॉइंट है कि राष्टी अस्तर की संचालन समीती ने भारत की केंद्रे च्छेतर की जल संडेक्शन योजना अर्थत अटल भोजल योजना का कारिकर दो और वर्षों के लिए बढ़ा दिया दरसल यहां पर कुछ चीजें हैं जो आप जहां डेखेंगे कि इस योजना की जो समय सीमा निर्धारत थी वो 2025 थी लेकिन अब सरकार ने इस योजना की अबधी दो साल बढ़ाकर 2027 कर दिया है इस वज़ा से यहां पर यह पॉइंट इंपोर्टन होता है पहले जो समय सीमा निर्धारत थी यह 2025 थी लेकिन इसमें दो वर्ष का इजाफा करते हुए इसे 2027 क्या गया है अर्थाथ अटल भोजल योजना की जो कारियान व्यान की या पिर कारिय अबधी जो है इसकी यह 2027 हो भी अब यहां पहला अगला पॉइंट अटल भोजल योजना का मुख्य उद्दिश देश के संकट गरस्त चेत्रों में भोजल संसाधनों के परबंदन में सुधार लाए इसी उद्देश से इसकी शुरवात की थी एक अप्रेल 2020 को नरेंद्र मोधी के त्वरा अब यहा इतिहास की बात करें तो इस द्रगा रिपोर्ट पहली बार हाली में जल सकती मंत्राले द्वारा पेश किया गया इंशे समंदत बिहार के संदर में कई सारे फैक्ट है जहां से एक्जाम में परश्ण बन सकता है जैसे कि पहले पॉइंट की बात में तो भारत में इतिहास मे यहापे के होगा भारत के इतियास में पहली बार केंदर सरकार ने देश भर में जल सरोतों की गन्ना की है और इस रिपोर्ट की बात रहे हैं तो इस रिपोर्ट के अनुशार देश में 24,540 जल सरोतों की गन्ना की गई जिसमें 97.1 अर्थाथ 23,055,055 जल सुरोत ग्रामिन च्छेतरों में है और महज 2.9% अर्थाथ 29,485 जल सुरोत सहरी च्छेतर में है ये एक्जेक्ट डेटा क्या गाता है वो आपको धिहान रखना एक्जाम परपस से क्योंकि भारत की एधिहास में इस तरह के रिपोर्ट पहली बार आई है हो सकता है, यहाँ से आपके एक्जाम में परशन बरें इस रिपोर्ट में यह दर्साया गया या पिर यह देखा गया है कि सहरी च्छेतरों की तुल्ना में ग्रामिन च्छेतर में जो जल सुरोतों या फिर जल निकाएंविन की संक्या ऊथी है ते जल आधी है यह तकी ज़ादा अधी है यह चीज़ है यहां पर आपको ध्यान अपना है बिहार की बात करें थो इस रिपोर्ट के अधार पर बिहार में कुल 45,793 की गन्ना की गई और इसमें से 43,831 याने कि कुल संख्या का 95.7% ग्रामिन छेत्रों में है जबकि महज 1922 याने कि 4.3% सारी छेत्रों में ही जल सरूत है कि जानकारी आपको इस रिपोर्ट की अभारे पर याद रखना है हलाकि इससे भी इंपोर्टन ये वाला पॉइंट है कि बिहार में 49.8% अर्थात 49.8% जल सरूत सूखे और अती कर्मन की चपेट में है इसी रिपोर्ट में ये बात कहीं गई इसकी जानकारी हमने कुछ समय पहले विश्तार पुबग दिया था इस सारी बाते ध्यान रखेंगे आप चाहें तो इसका स्क्रीन शॉट जरूर ले लिजे हलाकि जो जानकारी हमने आपको पीडियाप से समंदित दिया कि पेड ग्रूप में आपको इसका पीडियाप उपलब्द करा जाएगा तो पीडियाप डाउलोड करने का फायदा आपको यह होगा कि नोट करने में जो आप अपना समय व्यार्थे करते हैं तो ऐसे समय की आपकी बचत होगी नो डाउट जिस परकार से हम आपको मैटरियल देंगे वो आपका एक परकार का नोट का ही क्लाम करेंगा आप उसे अच्छी तरिके से अपने फोन ड्राइप में सेव करके रखेंगे समय समय पर उसका डिविजन देते रहेंगे इसी आपका समय बचेगा और आपको अधर सब्जेक्ट पर धियान के अंदरित करने का समय मिलेगा चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले फॉइंट पर या फिर अगले प्रश्न पर यह प्रश्ने की हाली में भारत को कहां दोसरी जल विद्यूद परविजना शुरू करने की अनुमते दी है नेपाल गवर्मेंट के दोरा भी हाली में यह अनुमती दिया गया है 900 मेगावाट अरुन्ति जल विद्ध परजना विक्सित कर रहा है जो कि वर्स 2024 में पूरा होने की संभावना है हलाकि दूसरी जल विद्ध परजना सुरू करने की अर्मती हाली में नेपाल वरा दिया गया है यहां पर ध्यान रखेंगे इसके अतरिकते कुछ अहम जानकारी हमने भारत और नेपाल के बारे में सामल किया है कि भारत नेपाल सन्युक्त सैंने परस्टिक्षन अभ्यास सूरी करन का 16 संसरन हाली में नेपाल आर्मी बैटल स्कूल सलजहंड़ी में आजित किया गया था इसका पिछला संसरन जो था पंदरबा संसरन ये 20 सितंबर 2021 से उत्राखंड के पिथोरा गड़ में आजित किया गया था ये भी जानकारी नोट करेंगे नेक्स्ट दसों प्रशने की हाली में सरत बाबू का निदन हुआ है बताएं की वे निमलिखित में से कौन थे जिनने आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख रहें आई होब कि आप सभी इने जानते होंगे तो साउथ इंडियन फिल्म के अविनेता थे तो आपसल नमबर बी यहाँ पर इस प्रशन का हमारा राइट आंसर होगा आपको जानकर देनों की साउथ फिल्म इंडिस्टी के बड़े इश्टार सरत बाबू का लंबी बिमारी के बाद हाली में निदन होगया वे 71 परश के थे जानकरी आप यहाँ पर दियान लेगे चुकि बात हो रही फिल्म इंडिस्टी की तो ऐसे में यहाँ पर कुछ अहम जानकरी हमने आपके समख्च रखाया जो कि हाली के दिनों में करेंट अपरश के परशन बने है नो डाउट यहाँ से आपकी एक्जाम मे परुषकार में फिल्मों के लिए सरवाधिक अनैकूल राज का पुरुषकार जीता है 70 stuff राश्ट्रे फिल्म परुषकार के बात करें तो इसमीं मतपरद्श में फिल्मों के लिए सर्वाधिक अनिकूल राज का परुषकार अपने नाम क्या है जो कि बात हुई 68 में रस्टे फिल्म पुरुषकारों की यानि कि 68 में नेशनल फिल्म अवोर्ड की तो इसमें सरस्ष्ष्ट अविनेता का जो अवोर्ड मिला ये सूरिया और अजय देवान को सन्युक तोर पर दिया गया ये जानकारी यहां से ध्यान लखेंगे हलाकि हम बात करें 68 में फिल्म फिल्म फैर अवोर्ड की जो के भी हाली में मुंबई में आज़ित वाता हाली में ये जानकारी हमने आपके समक्च रिखा था तो इसके था तो सरस्ष्ष्ट अविनेता का खिताब मिला राजकुमार राव को फिल्म बादाई दो के लिए जबकि सरस्ष्ष्ष्ष्ष्ट अविनेतारी के बात करें तो सरस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अबू धावी के यस आइलेंड पर अभी हाली में इसका 23 पुरुषकार शमारू आजित्वा इसमें बेश्ट फिल्म का अवर्ड मिला दिश्यम टू को बेश्ट डिरेक्टर का जो अवर्ड मिला ये आर माधवन को मिला बेश्ट एक्टर इनर लीडिंग रोल फिमेल काटेग के बात ने तो जुग जुग जीयों के लिए अनील कपूर को दिया गया ये समन्दित वैसे फैक्ट है जहां से कॉमन रूप से अपने नाम किया तो अफसल नमर बी यहां पर इस प्रशन का राइट आंसर हो जाएगा आपको जानकर देनों कि हाली में भारत ने अफगानिस चेंपिंशिप का किताब अपने नाम किया था ज़रसल आपको यहां पर ध्यान रखना है इस चुटाब को किसी हराकर अपने नाम किया तो अफगानिस्तान को हराकर भारत में इस प्रतुकता में आठ देशों ने भाग लिया था इसका आजन अभी हाली में काटमांडू ने प्रशनिक बरेंगे डेक्ष्ट बार्व प्रशनिक की हाले में विश्टू स्वास्त संगटन अर्थाद डबलू अचो ने बाहरी लेखा प्रिक्षक याने की एक्स्टरनल ऑडिटर के रुप में पूर्णह किने निक्त किया है इससे प्रशनिका जो राइट आंसर है जिन दरदल उनका जो नया कारिकाल होगा ये 2024 से 27 के लिए होगा अगले 4 साल के लिए इन्हें चुना गया है तो इससे पहले की बात करें तो 2019 से 2023 तक 4 साल के लिए डबलू अचो में ये पादवे संभाल रहे थे तो इतनी सारी जानकारी आपको यहां से ध्यान रखने है फिलाल आज की इस वीडियो को यहां पर शमाप्त करते हैं हम चलते हैं आज की इस वीडियो के प्रश्न क्यों आज की इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाले में बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने कौन सा एपल लाउंच किया है इसकी complete जानकारी हमने आपको कल वाले रहेंगे और यहां पर जो मेट्रेल आपको मिलेगा इससे आपकी तैयारी बेहतर होगी शाथ ही अगर आप चाहें तो इसे एपलिकेशन की भी माद्यम से डाउनलोड कर सकते हैं हाला कि एपलिकेशन पर अभी कुछ गड़वड़ी चल रही है तो आप लोग चाहें तो पे